हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल बेनज़ीर क्लास में। आज आप देखेंगे जीके का जादू। जी हाँ, जीके के जादू में आज मैं आपको बताऊंगा बाबर द्वारा जीते गए चार युद्ध की ट्रिक। बाबर आया, पानी पिया, खाना खाया, चादर ओढ़ा, खराटे मारा और सो गया। और आज की दूसरी ट्रिक है दिल्ली पर किन किन वंशों की बादशाहत रही तो गुड़ खा के तुम सैया लादो मामा आए हैं। तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। जी हाँ, मैं पहले ट्रिक के बारे में आपको बता दूं कि बाबर द्वारा जीते गए चार युद्ध, उसकी ट्रिक है बाबर आया, पानी पिया, खाना खाया, चादर ओढ़ा, खराटे मारा, सो गया। तो चलिए अब इसको मैं एक्सप्लेन करता हूँ आपको। बाबर आया, बाबर भारत में 1519 में आया। आपका एक क्वेश्चन यहाँ से। दूसरा क्वेश्चन कि भारत में बाबर पहला युद्ध कौन सा, तो पानीपत का युद्ध 1526 में। तो बाबर आया, पानी पिया, तो पानीपत का युद्ध 1526 में इब्राहिम लोदी के साथ और भारत में मुग़ल सल्तनत की स्थापना हुई। पहले ट्रिक के बारे में बात करूंगा। बाबर आया, पानी पिया, खाना खाया, चादर ओढ़ा, खराटे मारा, सो गया। तो पानी मतलब पानीपत 1526 में बाबर द्वारा इब्राहिम लोदी के साथ पहला युद्ध लड़ा गया, जिसमें उसने तोपों का प्रयोग किया और बाबर विजयी रहा। इस तरह भारत में मुग़ल सल्तनत की स्थापना पानीपत के युद्ध के बाद भारत में हो गई। फिर दूसरा युद्ध खानवा का युद्ध 1527 में बाबर द्वारा राणा सांगा के साथ 1527 में खानवा का युद्ध लड़ा गया। तो ट्रिक में खाना खाया। फिर अगला है चादर ओढ़ा, तो चंदेली का युद्ध 1528 में चंदेली का युद्ध, इसके लिए चादर शब्द यूज किया गया है। अगला है खराटे मारा, तो घाघरा और घा, घराटे खाघरा, तो 1529 में बाबर द्वारा घाघरा का युद्ध किया गया, जिसमें वह विजयी रहा और 1530 में बाबर की मृत्यु हो गई, इसलिए बाबर सो गया। अतः बाबर एक एक वर्ष करके चार महत्वपूर्ण युद्ध लड़े और मुग़ल सल्तनत की नींव को भारत में मजबूती से स्थापित किया। अगली ट्रिक है मेरी दिल्ली पर किन किन वंशों की बादशाहत रही, तो ट्रिक है गुड़ खा के तुम सैया लादो मामा आए हैं। तो गुड़ मतलब गुलाम वंश 1206 में, खा मतलब खिलजी 1290 में, तुम मतलब तुगलक 1320 में, सैया मतलब सैयद 1414 में, लादो मतलब लोदी 1451 में, मामा मतलब मुगल 1526 में। दिल्ली सल्तनत का इतिहास गुलाम वंश से शुरू होता है। गुलाम वंश की स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा की गई, जिसने कुतुब मीनार का निर्माण करवाया था। वहीं फिर उसके बाद खिलजी वंश, गुलाम वंश 1206 से 1290 तक रहा और फिर खिलजी वंश की स्थापना 1290 में हुई। इसी की तरह तुगलक वंश 1320 में और सैयद वंश 1414 में और फिर लोदी वंश की स्थापना 1451 में और फिर मुगल वंश बाबर द्वारा 1526 में पानीपत के युद्ध से स्थापित हुआ। इस तरह से आपको ये ट्रिक कैसी लगी आप कमेंट पर ज़रूर बताइए और अगला आपका ट्रिक क्या हो आप ये भी कमेंट कीजिए। और हाँ, वीडियो पसंद आया है तो दोस्तों को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।